सलाम, नमस्ते, हेलो, केम छो। स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार wifistudy 2.0 पे। दोस्तों शाम के पाँच बज चुके हैं और आपके लिए ताज़ा तरीन खबरें लेकर के आ चुके हैं आपके Piyush Sir. तो फटाफट से जुड़ जाइए और सेशन को एक बार शेयर कर दीजिए। मेरी आवाज़ आ रही है तो एक बार बताइए आप लोग कि यस सर आपकी आवाज़ आ रही है। दोस्तों अपनी क्लास रोज सुबह लेट्स क्रैक बैंक के एग्जाम पे होती है सुबह साढ़े पाँच बजे। तीन बजे Unacademy लर्नर ऐप पर दोस्तों अपनी क्लास होती है। मई में monthly current affairs का रिवीजन यहाँ पे चल रहा है, फ्री स्पेशल क्लास है दोस्तों। पाँच बजे wifistudy 2.0 पे अपनी क्लास हो रही है, ठीक है। ये best 206 month current affairs है, ओके दोस्तों। सात बजे यहाँ पे Unacademy प्लस बैच पर भी आपकी क्लास अभी शुरू होने वाली है एक दो दिन में। दोस्तों इन सभी लेक्चर्स के लिंक जो है आपको जीए बाई Piyush Sir पे मिल जाएंगे। ये सभी लेक्चर्स फ्री होते हैं दोस्तों। ये प्लस Subscription जिसमें कि बैंकिंग अवेयरनेस को मैं एकदम बेसिक से पढ़ाने वाला हूं, इसके लिए आपको दोस्तों प्लस Subscription लेना होगा, जिसपे आपको PSR10 code use करने पे डिस्काउंट भी मिल जाता है। क्या मिल जाता है? डिस्काउंट मिल जाता है। दोस्तों बैंकर्स वीक चल रहा है एक जून से पाँच जून के बीच में। अगर Unacademy लर्नर ऐप पर आप क्लास करते हैं मेरी तीन बजे या दस बजे वाली, आपको दोस्तों फ्री ट्रायल मिलता है सात दिन का प्लस कोर्स का भी। तो सारे प्लस कोर्स का भी आपको फ्री ट्रायल मिलता है दोस्तों, तो इसे आप जो है चूज कर सकते हैं। अगर Subscription फ्री में चाहिए तो फिर एक टेस्ट होता है दोस्तों संडे को सुबह दस बजे, पांच जून इन्वायरमेंट डे के दिन, यहाँ पे bank combat gamified live scholarship test होगा, जिसमें आपको स्कॉलरशिप जीतने का मौका मिलेगा। प्लस Subscription लेते ही दोस्तों आपके पास ये सारे बैचेस आ जाएंगे और ऐसे जितने भी बैचेस आए थे, आए हैं और जितने भी आएंगे एग्जामिनेशंस, चाहे टीचर जो थे, जो हैं, जो आएंगे, उन सभी के अनलिमिटेड एक्सेस, जैसे मेरे जितने कोर्स लॉन्च हुए हैं वो भी सारे मिलेंगे। साथ साथ आपको जितने टीचर हैं, जिस भी सब्जेक्ट के टीचर हैं, जिस भी सब्जेक्ट के जितने टीचर बैंक एग्जाम के डिग्री पे, सबके आपको live classes, recorded session, PDFs, study material, test, ये सारी चीजों का अनलिमिटेड एक्सेस आपको मिल जाता है। आप अपने डाउट्स पूछ सकते हैं। आइकोनिक Subscription लेने पे आपको प्रेफरेंस मिलता है, रेज हैंड में भी आपको प्रेफरेंस मिलता है, जिसमें कि आप अपने टीचर से बात कर सकते हैं। प्लस Subscription लेने पे दोस्तों तीन सौ चौवन रुपये पर मंथ की कॉस्टिंग आती है, चौबीस महीने की। PSR10 पे आपको डिस्काउंट मिलता है। आइकोनिक में दोस्तों चार सौ सत्रह रुपये पर मंथ की कॉस्टिंग आती है।
पीयूष सिंह नाम से आप मुझे सर्च कर सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे बैंक एग्जाम कैटेगरी में, और डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दिया हुआ होगा। तीन बजे और दस बजे यहाँ पे क्लास होती है हमारी। जैसे आप मुझे फॉलो करेंगे नोटिफिकेशंस मिलने लगेंगे, मेरे कोर्सेज भी आपको दिखने लगेंगे। दोस्तों आइए शुरू करते हैं। तेरह अप्रैल 2022 को पूरे भारत में जालियांवाला बाग हत्याकांड की कौन सी वर्षगांठ मनाई गई? कौन सी वर्षगांठ मनाई गई दोस्तों? तो 103वीं वर्षगांठ मनाई गई। जालियांवाला बाग हत्याकांड का जो मुख्य आरोपी था वो था जनरल डायर, जिसने फायर का आदेश दिया था। हुआ क्या था दोस्तों, ये 1919 की घटना है जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर खत्म हुआ था। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर जब चल रहा था तो 1915 में गांधी जी आए थे और उन्होंने कहा कि हम जो है भर्ती कराते हैं हिंदुस्तानियों का, और अगर हम इनका सपोर्ट करेंगे, इस समय इनको हमारी ज़रूरत है अंग्रेज ब्रिटिशर्स को, तो ये हमारे लिए लिबरल हो जाएंगे और हमें आज़ादी देंगे। लेकिन ये तो इस फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में इतनी क्रूरता किए थे कि क्रूरता इनके नस नस में एकदम वो हो गई थी। और जिस भारतीयों ने इनकी मदद की फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में, जरूरत निकलते ही काम खत्म, पैसा हजम, हम तुम्हें पहचानते नहीं। ये भारत में भी ऐसा ही खतरनाक कानून लेके आ गए, रोलेट एक्ट। रोलेट एक्ट में था कि किसी को भी बिना दलील, बिना किसी चीज के, बिना किसी शक के, बस शक के बिना पे, बिना किसी सबूत के गिरफ्तार कर लिया जा सकता है, किसी को भी उठा लिया जा सकता है। दोस्तों सैफुद्दीन किचलू जैसे जो है कुछ लोगों को गिरफ्तार इन्होंने किया, जिसकी गिरफ्तारी के विरोध में यहाँ पे बैसाखी के दिन पंजाबी लोग, त्योहार था उनका, धार्मिक आयोजन के लिए इकट्ठे हो सकते थे, तो यहाँ पे इकट्ठे हुए और उसमें जनरल डायर ने सारे एंट्री गेट बंद करके, और कहीं से भागने का रास्ता नहीं था, वो गली से होकर के उस मैदान में रास्ता जाता था, वहां पे एक एक लोगों को मरवा दिया, एक एक लोगों को दोस्तों मरवा दिया। ये तेरह अप्रैल की घटना है, जिसके बाद रविन्द्रनाथ टैगोर ने अपनी नाइटहुड की उपाधि वापस की और अंग्रेज और गांधी जी को भी समझ में आया कि ये जो है वैसे वाले नहीं है, इनके लिए अब जो है दूसरा रास्ता अख्तियार करना होगा। उन्होंने भी अपने कैसरे हिंद की उपाधि वापस कर दी, उन्होंने भी अपने जो है वापस कर दी। तो दोस्तों ये जालियांवाला हत्याकांड है, रोलेट एक्ट है। कभी पूछे कब आया तो आप याद रखिएगा 1919 में रोलेट एक्ट आया था, जिसे काला कानून कहा गया था। और दोस्तों अभी जालियांवाला बाग का एक रिनोवेशन भी कराया था जिसमें कि मोदी जी की तारीफ कैप्टन अमरिंदर सिंह ने की थी, जो उस समय मुख्यमंत्री थे, जिसका खामियाजा ये भुगतना पड़ा। राहुल गांधी ने बुराई करी थी कि आपने हिस्टोरिक चीज को मॉडर्न कर दिया, लेकिन कैप्टन अमरिंदर सिंह ने तारीफ की थी, जिसके बाद उनको वहां से मुख्यमंत्री पद से हटा दिया गया और चन्नी को मुख्यमंत्री बनाया गया और उसके बाद कांग्रेस की बहुत करारी हार हुई पंजाब में। तो दोस्तों ये जो है हेरिटेज और अमृत मिशन के तहत जो है इसको रिनोवेट कराया गया। दोस्तों तेल और गैस उद्योग में डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन को गति देने के लिए किस कंपनी ने माइक्रोसॉफ्ट के साथ टाई अप किया है? तो माइक्रोसॉफ्ट के साथ टाई अप किया है दोस्तों भारत पेट्रोलियम ने। किसने किया है? भारत पेट्रोलियम ने। भारत पेट्रोलियम ने एसबीआई के साथ मिलकर को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड शुरू किया है। बैंक ऑफ बड़ौदा के साथ मिलकर डेबिट कार्ड शुरू किया है। बैंक ऑफ बड़ौदा ने लेकिन क्रेडिट कार्ड भी शुरू किया है, लेकिन वो हिंदुस्तान पेट्रोलियम के साथ मिलकर शुरू किया। दोस्तों माइक्रोसॉफ्ट के सत्या नडेला को इस बार पद्म भूषण अवार्ड मिला है। गूगल के अल्फाबेट के सीईओ सुंदर पिचाई को भी मिला है पद्म भूषण सम्मान इस बार। सात चार लोगों को दोस्तों पद्म विभूषण मिला है, सत्रह लोगों को पद्म भूषण मिला है और 107 लोगों को पद्मश्री मिला है। तो दोस्तों टोटल जो पद्म पुरस्कार मिले हैं वो 128 जो है पद्म पुरस्कार इस बार प्राप्त हुए हैं, जिसमें चार लोगों में राधेश्याम खेमका, गीता प्रेस वाले, सीडीएस विपिन सिंह रावत, कल्याण सिंह पूर्व मुख्यमंत्री यूपी और दोस्तों प्रतिभा अत्रे, इनको जो है पद्म विभूषण मिला है। दोस्तों पद्म भूषण में दो को, कोरोना वैक्सीन के बनाने वाले कंपनी के फाउंडर्स को भी मिला है। भारत बायोटेक कोवैक्सीन के फाउंडर सुचित्रा इल्ला, कृष्णा इल्ला को और Serum Institute of India Covishield वाले साइरस पूनावाला को भी पद्म भूषण सम्मान से सम्मानित किया गया है। दोस्तों यह साझेदारी बीपीसीएल के प्रोजेक्ट अनुभव नाम के डिजिटल परिवर्तन प्रयास में तेजी लाएगी। प्रोजेक्ट अनुभव इनका अब एक इनिशिएटिव है। बीपीसीएल का हेडक्वार्टर मुंबई में है दोस्तों। सीएमडी है अरुण कुमार सिंह। चेयरमैन कौन है? अरुण कुमार सिंह इसके चेयरमैन है। दोस्तों which company has handed over the first set of Gaganyaan hardware to the ISRO? किस कंपनी ने इसरो को गगनयान हार्डवेयर का पहला सेट सौंपा है? तो दोस्तों यहाँ पे जो है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने इसरो को गगनयान हार्डवेयर का पहला सेट सौंपा है।
गगनयान दोस्तों अंतरिक्ष यात्रियों को भेजने का अभियान है। आपको ये बताना है कि किस ईयर में गगनयान भेजा जाएगा। गगनयान की तरह दोस्तों समुद्र की तलहटी में भी इसरो ही एक अभियान चला रहा है जिसे समुद्रयान कहा जा रहा है। मत्स्य 5000 यान जो है भेजा जाएगा। दोस्तों यहाँ पे हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड जो कि ध्रुव हेलीकॉप्टर, एएलएच हेलीकॉप्टर एमके थ्री बनाया, जिसने तेजस विमान बनाया, सबसे हल्का स्वदेशी लड़ाकू जेट विमान, उसी ने इनको हार्डवेयर सेट भी सौंपा है। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड दोस्तों वालचंद हीराचंद इसके फाउंडर थे। आर माधवन दोस्तों इसके हेड है, बेंगलुरु में हेडक्वार्टर है। और इस यही जो है दोस्तों मॉरिशस को भी ध्रुव हेलीकॉप्टर भेज रहा है। दोस्तों इसी ने 19 सीटर डॉर्नियर 228 विमान भी बनाया है जो कि डिब्रूगढ़ आसाम से पासीघाट अरुणाचल प्रदेश के बीच में चलाया जाएगा। दोस्तों इसरो की बात करें तो विक्रम साराभाई इसके पहले हेड थे, हेडक्वार्टर बेंगलुरु में है। 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को ये आई थी। एस सोमनाथन इसके हेड हैं, के सिवन की जगह एस सोमनाथन इसके हेड बने हैं इसरो के। ठीक है। एन सो ए, ये इसरो जो है 1969 में आई, नेहरू जी के मरने के करीब पांच साल बाद, लेकिन पता नहीं कौन सा जो आईटी सेल चलता है जो नेहरू जी को इसका फाउंडर बताता है कि ये जो है इसरो इन्होंने डेवलप किया था नेहरू जी ने। बहुत उनके पुण्यतिथि पे ये वाला मैंने पोस्ट देखा बहुत ज़्यादा कि इसरो के फाउंडर थे, इसरो के फाउंडर थे, और मुझे बहुत हंसी भी आ रही थी कि किस तरीके से 1969 में आया, उनके मृत्यु के बाद आया, तो पता नहीं कैसे उन्होंने फाउंड करा। इस पे भी बहुत गहन चिंतन की आवश्यकता है। तो ऐसे भी व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी पे बहुत सारी चीज़ें फेक चलती हैं, इसलिए हर चीज़ का भरोसा नहीं करना चाहिए। दोस्तों सीसीईए ने किस वर्ष तक सरकारी योजनाओं में फोर्टिफाइड चावल के जो है डिस्ट्रीब्यूशन को मंजूरी दी है? तो फोर्टिफाइड राइस के डिस्ट्रीब्यूशन को मंजूरी दोस्तों किसने दी है? 2024 तक जो है फोर्टिफाइड राइस जो है डिस्ट्रीब्यूट किए जाएंगे। ऐसा अभी जो है जो कैबिनेट की मीटिंग हुई थी इकोनॉमिक अफेयर्स पर, उसमें ये डिसीजन मोदी जी की अध्यक्षता में लिया गया। मोदी जी के अध्यक्षता में 2023 को जो है माइलेट्स का ईयर कहा जा रहा है, फिशरीज का 2022 को। वेरी गुड, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त।
दोस्तों, मोदी जी की कॉन्स्टिट्यूएंसी जो है वाराणसी है, जहां पोर्ट को लेकर के, बंदरगाहों को लेकर एक इंटरनेशनल स्किल डेवलपमेंट सेंटर भी ओपन हो रहा है। जापान ने रुद्राक्ष कन्वेंशन सेंटर भी ओपन किया है और रोपवे की भी यहाँ पे शुरुआत हो रही है कि इंटरनेशनल स्टेडियम भी यहाँ बनेगा और यहाँ अब मेट्रो भी बनाने की बात कही जा रही है। जापान की क्योटो शहर के तर्ज पे इसे बसाया जा रहा है। काशी विश्वनाथ मंदिर से गंगा नदी के उस पार एक लक्ष्मण झूला की तरह ब्रिज भी बनाया जाएगा। दोस्तों, वित्त वर्ष 2022 के दौरान छियानवे हजार करोड़ रुपए का विनिवेश होने के बाद, एसेट मोनेटाइजेशन होने के बाद, जिसे आजकल एसेट मोनेटाइजेशन कहा जा रहा है, केंद्र ने वित्त वर्ष 2022 के जो निर्धारित लक्ष्य को पार कर लिया है। वो लक्ष्य क्या था, वो टारगेट क्या था दोस्तों? तो एसेट मोनेटाइजेशन आजकल बोला जा रहा है, जो कंपनियों को बेच के पैसा मिल रहा है उसको आजकल बोला जा रहा है एसेट मोनेटाइजेशन। तो दोस्तों यहाँ पे 91,000, 88,000 का टारगेट था और 96,000 अचीव हो गया, यानी बेचने में ये जितना सोचे थे उससे ज़्यादा बेच लिए हैं। तो दोस्तों कहा जाता है कि मैंने एक ट्रैक्टर देखा था, उसका पहिया गायब था, उसका स्टीयरिंग गायब था, पहिया बिक चुका था, स्टीयरिंग बिक चुका था और इंजन भी बिक चुका था, लेकिन ट्रैक्टर वैसे ही खड़ा था और उसके ऊपर एक स्लोगन लिखा था कि मैं देश नहीं बिकने दूंगा, मैं देश नहीं बिकने दूंगा, मैं देश नहीं बिकने दूंगा। मतलब देश के जो है कंपनी बिकने दूंगा लेकिन देश नहीं बिकने दूंगा। तो चालीस हजार करोड़ जो है कोल से प्राप्त हुआ है, तेईस हजार करोड़ रोड से प्राप्त हुआ है, अठारह हजार सात सौ करोड़ मिनरल से प्राप्त हुआ है, नौ हजार पांच सौ करोड़ पावर से प्राप्त हुआ है और नौ सौ करोड़ रेलवे से प्राप्त हुआ है। ठीक है, समझ गए मेरी बात। तो दुष्यंत कुमार की मैं एक कविता भी आप लोग को सुनाता हूं, बहुत ही अच्छी है। धरा बेच देंगे, गगन बेच देंगे, कली बेच देंगे, चमन बेच देंगे। धरा बेच देंगे, गगन बेच देंगे, कली बेच देंगे, चमन बेच देंगे। कलम के सिपाही अगर तुम सो गए तो वतन के मसीहा वतन बेच देंगे, वतन के मसीहा वतन बेच देंगे।
तो दोस्तों ये भी बहुत अच्छी कविता, दुष्यंत कुमार बहुत अच्छी अच्छी कविताएं लिखते थे। इंदिरा गांधी जी के इमरजेंसी के दौर में उनका विरोध करने के लिए बहुत अच्छी अच्छी कविताएं उन्होंने दोस्तों लिखी थी, जैसे कि सो गई है, हो गई है पीर पर्वत सी पिघलनी चाहिए, इस हिमालय से कोई गंगा निकलनी चाहिए, और मेरे सीने में न सही तेरे सीने में सही, आग कहीं भी हो लेकिन आग जलनी चाहिए, लेकिन आग जलनी चाहिए। तो दोस्तों वित्त वर्ष 2022-23 के लिए सरकार द्वारा निर्धारित कुल संपत्ति मुद्रीकरण लक्ष्य क्या है? What is the total asset monetization target set by government for the financial year 2022-23? तो दोस्तों asset monetization target, total asset monetization target जो है वो जो है क्या है? तो दोस्तों अभी 2022 वाला हम लोगों ने देखा कि अट्ठासी हजार था, जो कि 96,000 हो गया है, ठीक है। और अब यहां पे अगले साल का पूछ रहा है। इसी तरीके से जीडीपी जो हमारी पिछले साल की निकल के आई है वो निकल के आई है 8.7%, जो क्वार्टर फोर की निकल के आई है वो निकल के आई है 4.1%। और हमारी फिस्कल डेफिसिट कितना निकल के आया है, और इन सभी के डिफिनीशन आज मैंने बड़े ही तबीयत से पढ़ाया है सुबह। आज सुबह साढ़े पांच बजे वाली क्लास में दोस्तों जो चीज मैंने पढ़ाई है, राजकोषीय घाटा क्या होता है, बजटीय घाटा क्या होता है, नॉमिनल जीडीपी क्या होता है, रियल जीडीपी क्या होता है, जीडीपी एट करंट प्राइस क्या होता है, जीडीपी एट कांस्टेंट प्राइस क्या होता है, ये 8.7% की ग्रोथ क्या है, और दोस्तों ये 6.7% फिस्कल डेफिसिट क्या है। एक एक चीज को आंकड़े वाइज मैंने डिफिनीशन वाइज आप लोग को पढ़ाया है। मजा आ गया होगा, पैसा वसूल हो गया होगा। फ्री में आपको इकोनॉमिक्स का इतना गहन अध्ययन करने को आज सुबह साढ़े पांच बजे वाली क्लास में मिला था, है कि नहीं? मजा आया था कि नहीं? तो दोस्तों इस बार का जो फाइनेंशियल ईयर का जो टारगेट है मोनेटाइजेशन का, वो ये लेके चल रहे 1.62 ट्रिलियन का, यानी पिछली बार 88,000 करोड़ का था, इस बार जस्ट डबल का है, करीब यहाँ पे 1.62 ट्रिलियन का इस बार का इनका एसेट मोनेटाइजेशन का लक्ष्य है। ठीक है, क्लियर है? चलिए दोस्तों, आईफा अवार्ड 2022 का 22वां संस्करण जो है किस संस्था, किस संस्थान पर, किस स्थान पर आयोजित किया जाएगा? तो आईफा अवार्ड दोस्तों जो इंटरनेशनल फिल्म वाला अवार्ड होता है वो आईफा अवार्ड यस आइलैंड अबू जो है दोस्तों यूएई में होगा।
तो ये संयुक्त अरब अमीरात में होने वाला है। अच्छा, international film festival of India जो इस बार है तिरपनवा, वो भी इस बार फिर गोवा में होने जा रहा है। यानी कि मुझे लग रहा है ये गोवा तो फिक्स हो गया है, गोवा में ही इस बार का फिर होगा ये जो है international film festival of India. ठीक है, क्लियर है, याद याद रहेगा। तो दोस्तों यहां पर यस आइलैंड पर ये आईफा अवार्ड होगा अबू धाबी में। Abu Dhabi is the capital of UAE, संयुक्त अरब अमीरात, यूनाइटेड अरब अमीरात। दुबई भी एक सल्तनत है, लेकिन अबू धाबी। अभी अल नहयान जी का निधन हुआ, भारत ने राष्ट्रीय शोक किया। ये हमारा ट्रेडिंग पार्टनर है चौथे नंबर पे ना, नहीं तीसरे नंबर का। पहले नंबर पे आपका यूएसए हो गया, दूसरे पे चाइना, तीसरे पे यूएई, चौथे पे सऊदी अरब हो गया, है ना। और उसके बाद कौन सा देश है, शायद जापान है और आ, सिंगापुर है। तो इस तरीके से हमारे टॉप जो है आ, वो है। खैर तो दोस्तों ये मार्च में होने वाला था, लेकिन अब ये 20 और 21 मई को होगा, ठीक है, जिसमें मेजबानी जो है सलमान खान, रितेश देशमुख और मनीष पॉल करेंगे। दोस्तों डीआरडी अभी मुंबई इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल भी यहाँ पे चल रहा है मुंबई में, है ना, जिसमें V Shantaram life time achievement award किसको मिला है बताओ, आज ही सुबह मैंने पढ़ाया था। दोस्तों डीआरडीओ ने टैंक रोधी निर्देशित मिसाइल हेलिना का सफल परीक्षण कहां पर किया है? Where has DRDO successfully test fired the anti tank guided missile Helina? तो दोस्तों यहाँ पे राजस्थान। डीआरडीओ ने टैंक रोधी निर्देशित मिसाइल हेलिना का सफल परीक्षण कहाँ किया है? राजस्थान में किया है। कहां पे किया भैया? राजस्थान में किया। क्लियर है? तो राजस्थान के पोखरण में दोस्तों, जहां पे 11 मई उन्नीस को परमाणु परीक्षण भी हुआ था और 11 मई उन्नीस को ही हम लोग टेक्नोलॉजी डे भी मनाते हैं, इसीलिए परमाणु परीक्षण पोखरण में हुआ था। पोखरण में न्यूक्लियर टेस्ट हुआ था दोस्तों। अटल बिहारी वाजपेयी और अब्दुल कलाम साहब उस समय जो है साइंटिस्ट थे, उन्होंने मिलकर किया था। अटल बिहारी वाजपेयी प्रधानमंत्री थे। तो दोस्तों राजस्थान के पोखरण रेगिस्तान रेंज में एक नकली टैंक को टारगेट समझ के उसको उड़ाया गया हेलिना के द्वारा, हेलिना के द्वारा दोस्तों उड़ाया गया, ठीक है। हेलिना का कुछ नाम भी है दोस्तों, हेलीकॉप्टर और नाग। नाग अक्सर उसका नाम रहता है जो टैंक उड़ाता है, जो टैंक वाला जो है बारूद रहता है, जो टैंक को उड़ाने वाला जो मिसाइल रहता है, उसे नाग कहते हैं दोस्तों, है ना। जैसे नाग डसता है वैसे टैंक को नाग डसता है। तो ये हेलिना है क्योंकि इसे हेलीकॉप्टर से जो है लक्ष्य बनाया जाता है। लता, जैसे कि आपने बॉर्डर मूवी में देखा था, जैसे ही सुबह हुई जैकी श्राफ ने जो है सारे टैंक उड़ा दिए और उस समय सनी देओल बंदूक को कंधे पे रख के भी उड़ा रहे थे। खैर, लता मंगेशकर जी जो इंदौर की हैं, जिन्हें 2001 में भारत रत्न मिला था, ये बसंत पंचमी के विसर्जन वाले दिन यानी अगले दिन इनका माँ सरस्वती के विसर्जन वाले दिन इनका निधन हुआ। इन्हें भी माँ सरस्वती की ही संज्ञा दी जाती थी। तो दोस्तों इनके नाम से अवार्ड शुरू किया गया है। पहले इन्होंने अपने पिताजी के नाम से शुरू किया था दीनानाथ मंगेशकर अवार्ड। अब जो है इनकी के परिवार वालों ने इनके नाम से भी अवार्ड शुरू किया है, लता दीनानाथ मंगेशकर अवार्ड। ये सबसे पहला अवार्ड जो है दोस्तों नरेंद्र मोदी जी को मिलने वाला है। किसको मिलने वाला भैया? नरेंद्र मोदी जी इसके पहले रेसिपेंट होंगे। ठीक है, क्लियर है। तो जो दीनानाथ मंगेशकर जी उनके लेजेंडरी फादर थे, इन्होंने कई सारे सिंगर को जन्म दिया। तो दोस्तों ये उन्हीं के सेरेमनी 24 अप्रैल को उनकी डेथ एनिवर्सरी होती है, उसी दिन ये हर साल दिया जाता है। तो दोस्तों अगर वो सिंगर नहीं होते, उनको संगीत की वो नहीं होती, तो आज आशा भोसले, लता मंगेशकर, उषा मंगेशकर जैसे जो है बड़े बड़े फनकार हमें नहीं मिलते। दोस्तों which nation will host the 2026 Commonwealth game? 2026 के राष्ट्रमंडल खेलों की मेजबानी दोस्तों कौन सा देश करेगा? तो दोस्तों ये ऑस्ट्रेलिया करेगा, है ना। कॉमनवेल्थ नेशंस में केवल वही खे, लोग खेलते हैं जो कभी ब्रिटेन के गुलाम रहे हैं। ब्रिटेन की जो कॉलोनीज थी उन्हीं को कॉमनवेल्थ नेशन कहा था। ठीक है, बात समझ में आया? हाँ, अयोध्या में इनके नाम से चौराहा है, बिल्कुल। संजीत नार्वेकर, वेरी गुड। दोस्तों अगर बात करें कॉमनवेल्थ नेशंस की, तो कॉमनवेल्थ नेशन का मुख्यालय लंदन में है और इसका उद्घाटन भी एलिजाबेथ ही करती हैं। 54 कंट्रीज इसकी मेंबर है, मालदीव लास्ट मेंबर बना है। इसमें वही लोग मेंबर होते हैं जो ब्रिटेन के गुलाम थे। और इन देशों में एम्बेसडर जाता है तो हाई कमिश्नर कहलाता है, एम्बेसडर नहीं कहलाता है। बाकी किसी देश में जाएगा तो एम्बेसडर कहलाएगा। ये क्वेश्चन इंटरव्यू में भी पूछा जाता है, अभी लॉ यूनिवर्सिटी के पेपर में भी पूछा गया। ठीक है, बात समझ में आ गई, क्लियर।
दोस्तों कॉमनवेल्थ गेम्स जो है वो ऑस्ट्रेलिया में 2026 वाला होगा और जो ओलंपिक है ओलंपिक है ये 2032 वाला ऑस्ट्रेलिया में होगा, ब्रिस्बेन में। 2028 वाला लॉस एंजलिस में, 2024 वाला पेरिस में। कॉमनवेल्थ गेम दोस्तों इस साल चाइना में भी होने वाला था, अभी कोरोना वोरोना की वजह से शायद टाल दिया गया है, टाल दिया गया है। ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल कैनबरा है, ऑस्ट्रेलियन डॉलर यहाँ की करेंसी है और ऑस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर भी अभी बदल गए हैं, अभी नए नए बदल गए हैं, एंथोनी एल्बनिस हो गए हैं, ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा। अच्छा वो एशियन गेम था होंगजाऊ में, अच्छा तो एशियन गेम अभी विंटर ओलंपिक तो हुआ ही चाइना में, लेकिन एशियन गेम टाल दिया गया। चलिए वेरी गुड। अच्छा कॉमनवेल्थ तो वहां पे हो रहा था ना यूके में। बड़े राज्यों की कैटेगरी में नीति आयोग के राज्य ऊर्जा और जलवायु सूचकांक के पहले दौर में किस राज्य ने टॉप स्थान हासिल किया है? Which state has top the NITI Aayog state emergency and climate index SECI round one among larger state category? तो दोस्तों स्टेट एनर्जी और क्लाइमेट इंडेक्स में जो है यहाँ पे नीति आयोग के राज्यों की रैंकिंग में किसने टॉप किया है? तो दोस्तों गुजरात ने टॉप किया है, उसके बाद सेकंड नंबर पे केरल रहा है और तीसरे नंबर पे पंजाब रहा है, ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा। As per the data of Ministry of Commerce and Industry, what was the number of patents filed in 2021-22? वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के आंकड़ों के अनुसार 2021-22 में दायर किए गए पेटेंटों की संख्या कितनी थी? तो दोस्तों जो पेटेंट की संख्या थी वो कितनी थी? 66,440, ठीक है। तो दोस्तों पेटेंट में हम लोग जो है बहुत तेजी से ग्रोथ कर रहे हैं और अगर देखा जाए तो सात वर्ष की अवधि में 50% से ज्यादा जो है पेटेंट बढ़ गया है। पेटेंट क्या होता है? जब हम कोई चीज अपनी बनाते हैं तो उसको हम कॉपीराइट पेटेंट कर लेते हैं और वो हमारी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी बन जाती है। जब दुनिया में कोई भी उस प्रोडक्ट को या उस फॉर्मूले को यूज करता है तो दोस्तों उसको रॉयल्टी देनी पड़ती है आपको, उसको आपको रॉयल्टी देनी पड़ती है। दोस्तों उन भारतीय शहरों के नाम बताइए जिसे फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन द्वारा 2021 ट्री सिटी ऑफ वर्ल्ड के रूप में मान्यता दी गई है। ट्री सिटी ऑफ वर्ल्ड के रूप में मान्यता दोस्तों फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन देता है। फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन जो 16 अक्टूबर 1945 को आया था, जिसका हेडक्वार्टर है रोम में दोस्तों, इटली में। जब ये 75 साल इसके पूरे हुए तो भारत सरकार ने 75 का सिक्का भी जारी किया था। और दोस्तों इसी ने रोम इटली में जो है शुरू किया था United Nation World Food Programme. World Food Programme 28 मई को भी हंगर डे मनाया गया, जिसमें कहा गया 2019 तक करीब 690 की मिलियन के लगभग जो लोग भूखे थे वो 840 मिलियन भूखे हो सकते हैं आपके 2030 तक, है ना, ये 2024 तक कहा था शायद। तो आप सोचिए कि ये कम से कम 80 से ज्यादा देशों में भोजन कराती है और इसके लिए इसको नोबेल पीस प्राइज मिला था वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को। बहुत बड़ा काम करती है, बहुत बड़ा काम करती है दोस्तों। खैर, वर्ल्ड ट्री सिटी की बात करें, अभी फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के साथ नीति आयोग का टाई अप हुआ था, ये क्वेश्चन अभी एग्जाम में पूछा भी था। फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन ने दोस्तों मुंबई और हैदराबाद को वर्ल्ड ट्री सिटी घोषित किया है। दोस्तों वैसे तो हेरिटेज जो घोषित करता है वो यूनेस्को करता है, है ना। जैसे कि वर्ल्ड बुक कैपिटल उसने मैक्सिको के ग्वादलजारा को किया है, गा दिल जरा, ग्वादलजारा, है ना। जैसे कि वर्ल्ड की जो हेरिटेज सिटी है वो अहमदाबाद को, जयपुर को यूनेस्को ने चुना है। फोर्टीन्थ इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज उसने चुना है वेस्ट बंगाल की दुर्गा पूजा को। थर्टी नाइन्थ और फोर्टियथ वर्ल्ड हेरिटेज साइट उसने चुना है तेलंगाना के रामप्पा मंदिर को, चालीसवां ढोलावीरा को जो कच्छ में है, जो इंडस वैली सिविलाइजेशन का शहर है, उसने फोर्टी नाइन्थ जो है अभी रामसर साइट चुने हैं जिस जिसमें हैदरपुर है। हैदरपुर है दोस्तों, उसके पहले बखीरा और खिजाड़िया था, उसके पहले थोल और वधवाना, सुल्तानपुर और भिंडवास था, उसके पहले सोकर लेक था, उसके पहले आ, आ, सूर सरोवर झील था, कीटम झील था जो आगरा का था। दोस्तों इसने निजामुद्दीन बस्ती को भी यूनेस्को ने चुना है, आपकी बेस्ट जो है हेरिटेज बस्ती का अवार्ड दिया है। तो यूनेस्को की हेड है ऑड्रे अजोले, और ये भी दोस्तों ठीक यही इसी के एक महीने बाद 16 नवंबर को 1945 में ही ये भी आई थी। पेरिस में इसका हेडक्वार्टर है, पेरिस में इंडियन एनर्जी एजेंसी का भी हेडक्वार्टर है, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स का भी हेडक्वार्टर है और एफएटीएफ का भी हेडक्वार्टर है। 39 मेंबर हैं इसके एफएटीएफ के, जो टेरर फंडिंग को बैन करते हैं, मनी लॉन्ड्रिंग वाले देशों को ब्लैकलिस्ट करते हैं। एफएटीएफ का भी अभी हेडक्वार्टर पूछा था, वहां पे ओईसीडी का भी हेडक्वार्टर है। खैर पेरिस में दोस्तों यूरोपियन स्पेस एजेंसी का भी हेडक्वार्टर है पेरिस में। पेरिस बुक फेस्टिवल में भारत को कंट्री ऑफ ऑनर का अवार्ड मिला। पेरिस में ही कांस फिल्म महोत्सव हुआ, जहां ऑल दैट ब्रेथ के लिए सौनक सेन को बेस्ट डॉक्यूमेंट्री का अवार्ड मिला है दोस्तों, golden eye award. Golden eye award मिला है दोस्तों। पिछले साल भी गोल्डन आई अवार्ड पायल कपाड़िया को मिला था नाइट ऑफ नोविंग नथिंग के लिए। कांस फिल्म फेस्टिवल में कंट्री ऑफ ऑनर का अवार्ड इंडिया को मिला है, अनुराग ठाकुर जी अपनी टीम लेके गए थे, ए आर रहमान रहमान सबको। और दोस्तों ज्यूरी में दीपिका पादुकोण चुनी गई थी, ज्यूरी के लिए दीपिका पादुकोण चुनी गई थी। कांस फिल्म फेस्टिवल भी पेरिस में ही हुआ था। ठीक है, क्लियर है। तो दोस्तों सत्तावनवें ज्ञानपीठ पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? फिफ्टी सेवेंथ ज्ञानपीठ अवार्ड दोस्तों किसको मिला है? तो दोस्तों ये दामोदर मौजो को मिला है। कोरोना की वजह से दो साल के ज्ञानपीठ अवार्ड अभी ही दे दिया गया है, अभी ही दे दिया गया है। ठीक है, नवाजुद्दीन सिद्दीकी को भी पेरिस में एक अवार्ड मिला है। हाँ, नवाजुद्दीन सिद्दीकी को मिला तो है, अभी पेरिस में मिला है कि नहीं ये नहीं पता, लेकिन हाँ मिला तो है अभी नवाजुद्दीन सिद्दीकी को। वो वाला रामेरा करके, रेवेरा करके कोई अवार्ड था ना, उसमें अवार्ड मिला है। बेस्ट कंट्रीब्यूशन इन सिनेमा का अवार्ड मिला है दोस्तों। तो ये भी याद रखना होगा कि ये कौन सी भाषा के राइटर हैं, कोंकणी भाषा के राइटर हैं दामोदर मौजो। फिफ्टी सेवेंथ अवार्ड इनको मिला है। और दोस्तों यहीं पर जो है याद रखिएगा 2021 और 22 दोनों के लिए जो है मिला है। तो 2022 वाला तो इनको मिला है जिनका भी हम लोग नाम लिए, लेकिन 2021 वाला जो मिला है वो मिला है आपको नीलमणि फूकन को। 2021 वाला जो है वो नीलमणि फूकन को मिला है। 2022 वाला जो है वो मिला है दामोदर मौजो को। ठीक है, क्लियर है। तो दोस्तों नीलमणि फूकन जो है ये आसामी लैंग्वेज के लिए बने हैं और ये जो है दामोदर मौजो ये कोंकणी लैंग्वेज के लिए बने हैं, याद रखिएगा। ठीक है, तो मेरे हिसाब से अगर इनको फिफ्टी सेवेंथ मिला है तो इनको फिफ्टी सिक्स्थ मिला होगा। यहाँ पे एक एक चीज और जोड़ लेते हैं, फिफ्टी सिक्स्थ एंड फिफ्टी सेवेंथ। ठीक है, दोस्तों ऐसे ही गीतांजलि श्री को हि-, हिंदी नॉवेल में पहला बुकर प्राइज मिला है। किसी भी भारतीय को आज तक हिंदी नॉवेल में नहीं मिला था। वैसे तो पांच भारतीयों को मिल चुका है, वी एस नायपॉल को मिल चुका है इन अ फ्री स्टेट के लिए, सलमान रुश्दी को मिल चुका है मिडनाइट चिल्ड्रन के लिए, अरुंधति रॉय को मिल चुका है गॉड ऑफ स्मॉल थिंग के लिए, अरविंद अडिगा को मिल चुका है व्हाइट टाइगर के लिए, किरण देसाई को मिल चुका है इनहेरिटेंस ऑफ लॉस के लिए, लेकिन कभी भी हिंदी नॉवेल के लिए नहीं मिला था। हिंदी नॉवेल के लिए, हिंदी उपन्यास के लिए पाने वाली बुकर प्राइज पहली है गीतांजलि श्री, जिनकी उपन्यास का नाम है रेत समाधि, जिनकी नॉवेल का नाम है रेत समाधि। इसका इंग्लिश में ट्रांसलेशन, ट्रांसलेटर थी डेजी रॉकवेल। तो डेजी रॉकवेल और इनके में आधी आधी रकम बांटी जाएगी, करीब पैंसठ हजार डॉलर है, ऐसा ही है। तो ये दोनों जो है आधी आधी बांटी, बांटी जाएगी, ठीक है। इस बार का सरस्वती सम्मान राम दरस मिश्रा को मिला है मैं तू यहाँ हूं के लिए। वेरी गुड, बहुत बढ़िया। दोस्तों पहला नोबेल प्राइज जो है लिटरेचर का ही हमें मिला था 1913 में, 1913 में गुरुदेव रविन्द्रनाथ टैगोर जी को, जिनके भाई सत्येंद्रनाथ टैगोर भारत के पहले सिविल सर्विसेज ऑफिसर थे भारतीय, उनको मिला था गीतांजलि बुक के लिए, उनको मिला था गीतांजलि बुक के लिए, ठीक है। नमिता गोखले को इस बार का जो है इंग्लिश में साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला है थिंग्स टू लीव बिहाइंड के लिए, वेरी गुड। और हिंदी में किसको मिला है? अशोक के लिए, सम्राट अशोक के लिए शायद दया प्रकाश सिन्हा को मिला है इस बार का हिंदी में साहित्य अकेडमी अवार्ड 24 भाषाओं में दिया गया। दोस्तों किस सरकारी कंपनी ने 80वें स्कॉच अवार्ड में गोल्ड मेडल जीता है? तो दोस्तों एनएमडीसी ने इस बार 80वें स्कॉच अवार्ड में गोल्ड मेडल जीता है। अभी उड़ान योजना को भी दोस्तों लोक प्रशासन में उत्कृष्ट प्रधानमंत्री पुरस्कार मिला था, है कि नहीं? समझ गए, क्लियर है? एनएमडीसी का हेडक्वार्टर भी याद रखिएगा दोस्तों, क्योंकि एनएमडीसी बहुत बार न्यूज में आ चुका है। एनएमडीसी इस बार बहुत बार न्यूज में रहा है। एनएमडीसी 15 नवंबर 1958 को आया था, हैदराबाद में हेडक्वार्टर है, हैदराबाद में इसका हेडक्वार्टर है एनएमडीसी का। शायद सबसे ज्यादा खनन भी इस बार इसी ने किया था, इस बार सबसे ज्यादा खनन भी इसी ने किया था। ये स्कॉच अवार्ड इस बार नई दिल्ली में हुआ और थीम था इसका state of BFSI and PSU. तो दोस्तों बीएफएसआई किसे कहते हैं? Banking financial and, uh, Banking, financial sector and insurance कंपनियों को, यानी कि बैंकिंग को मिला लो, एनबीएफसी को मिला लो, फिनटेक कंपनी को मिला लो और इंश्योरेंस कंपनियों को मिला लो, म्यूचुअल फंड कंपनियों को मिला लो, तो बीएफएसआई सेक्टर बनता है। और बाकी पीएसयू में तो सारी सरकारी कंपनियां आ जाती हैं। दोस्तों संयुक्त अरब अमीरात में भारतीयों के लिए एनआर अकाउंट ओपन करने में सक्षम बनाने के लिए मशरेक नियो ने किस बैंक के साथ टाई अप किया? मशरेक नियो ने किस बैंक के साथ टाई अप किया है? नॉन रेजिडेंट अकाउंट दोस्तों एनआरआई लोगों का ओपन होता है, ठीक है। यूएई की बात करें दोस्तों तो अभी हम लोग ने यूएई की एक न्यूज अभी पढ़ी भी थी। यूएई की जो कैपिटल है अबू धाबी है दोस्तों, उसमें आईफा अवार्ड होने वाला है। यूएई में अबू धाबी ने जो है अबू धाबी कोर्ट में हिंदी को दोस्तों दूसरी आधिकारिक भाषा के रूप में मान्यता मिल गई है। अबू धाबी इसकी जो कैपिटल है यूएई की दोस्तों 4.5 डे वर्किंग हो चुकी है, पेपरलेस हो चुका है। दुबई इसका एक शहर है जहां टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हुआ था जिसे ऑस्ट्रेलिया ने जीता था। वहां पे पावर फ्यूचर ऑफ म्यूजियम भी ओपन किया गया है दोस्तों, फ्यूचर का म्यूजियम ओपन किया गया। इस बार 18 मई को म्यूजियम डे भी था जिसमें पावर ऑफ म्यूजियम थीम भी था। इसने इन्फिनिटी ब्रिज भी ओपन किया, इसने आइन दुबई 250 मीटर का दोस्तों इसने ओपन किया है। दुबई में वर्ल्ड एक्सपो भी हुआ दोस्तों, ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ गया। तो दोस्तों यहां पे जो है आप लोगों का बिल्कुल आंसर गलत आ रहा है, फेडरल बैंक यहां पे सही आंसर है, ठीक है, क्लियर है, फेडरल बैंक यहां पे आंसर सही आ रहा है। फेडरल बैंक की अगर बात की जाए तो श्याम श्रीनिवासन इसके हेड हैं। श्याम श्रीनिवासन पिछली बार बैंकर ऑफ द ईयर भी बने थे, श्याम श्रीनिवासन। तो यूएई की मशरिक नियो के साथ, नियो मतलब होता है दोस्तों 100% डिजिटल बैंकिंग, 100% डिजिटल सर्विस को नियो शब्द से बुलाया जाता है। इस शब्द पे भी गौर करिएगा, इंग्लिश में भी आपके काम आएगा, ठीक है। श्याम श्रीनिवासन ये दोस्तों इसके सीईओ हैं, योर परफेक्ट बैंकिंग पार्टनर इसकी जो है टैगलाइन है। और दोस्तों केरला में इसका हेडक्वार्टर है और आईएफसी ने इसमें जो है शेयर भी लिया है। वर्ल्ड बैंक की जो इन्वेस्टमेंट शाखा है आईएफसी, इसने जो है इसमें किया है, ठीक है, क्लियर है। <laughs> दिव्या मेरा डायलॉग मार रही है कि आज मूड ऑफ हो रहा है आ, सर अब आज के लिए इतना ही। देखो कभी कभी क्या होता है कि हम लोग मूड ऑफ खुद से करते हैं अपना। जैसे तीन बजे वाली क्लास में मैं उस लड़के से बहस करके मैंने अपना मूड खराब कर लिया, तो इसलिए अब मैं ऐसे इग्नोर करना चाहिए। ऐसा मैंने बाद में रियलाइज किया कि ऐसे लोग तो फालतू कमेंट करते रहते हैं, तो आपको इग्नोर करना चाहिए, आप उसको लो ही मत। कोई आप कोई कुछ भी बोल रहा है, बहुत सारे लोग बोलते रहते हैं और जो जितना फेमस होता रहता है उस पर बोलते रहते हैं। अब भाई मोदी जी कुछ पोस्ट डालते हैं तो बहुत सारे लोग उनको अनाप शनाप लिखते हैं, अमिताभ बच्चन को भी लिखते हैं, लेकिन हर आदमी कपिल शर्मा की तरह रिप्लाई नहीं करता है ना। यही तो बड़े लोगों में अंतर होता है, है कि नहीं? तो इसीलिए जो है अपन लोग जो है टेंशन ही नहीं लेते। अब टेंशन नहीं लेना है, बात ही देखो ही मत, कमेंट की तरफ देखो ही मत, अपना काम करो, एग्जाम पे फोकस करो। कुछ लोग एग्जाम नहीं, इधर उधर की बातों में लगे रहते हैं, उनको एग्जाम से कोई मतलब नहीं है, वो आपको डिस्टर्ब करने आते हैं। तुम उनको ध्यान मत दो, तुम अपने क्वेश्चन पे ध्यान दो। तुम्हारा नजर कहाँ है? तुम्हारी नजर जो है दोस्तों एकदम मछली की आंख पे होनी चाहिए, अर्जुन की तरह निशाना साधो। एक कहानी सुनाता हूं तुमको मूड अच्छा करने के लिए। एक जो है मीरा बाई थी, उनको आप लोग जानते होंगे। मीरा बाई थी या लैला थी, शायद लैला की कहानी थी या मीरा बाई की, जिसकी भी कहानी थी, कहानी से सीख लेने की बात है कि वो अपने प्रेम की खोज में, अपने प्यार के बुलावे पे इतना मगन होके दौड़े जा रही थी कि रास्ते में एक साहब चटाई बिछा के नमाज पढ़ रहे थे और उनके चटाई पे से वो होके गुजर जाती है। उसको पकड़वाते हैं मौलवी साहब, उसको पकड़ो, वो कहाँ ऐसे भाग के जा रही है, उसको पकड़ो। और उसको पकड़ के लाया जाता है तो बोला जाता है कि तुम जो है तुमको चटाई नहीं दिखाई दी, मैं नमाज पढ़ रहा हूं, मैं ऊपर वाले खुदा की इबादत में हूं और तुम इस चटाई पे से होके गुजर गई। तो उन्होंने जो जवाब दिया वो बड़ा बेहतरीन जवाब था कि मौलवी साहब, मैं तो अपने प्रियतम के प्यार में ऐसी दीवानी थी कि मुझे कुछ नहीं दिखाई दे रहा, दिन रात गर्मी सर्दी बरसात, मुझे आपकी चटाई भी नहीं दिखाई दी, लेकिन आप कैसी इबादत में ऊपर वाले के साथ जुड़े हुए थे कि आपको ये दिख रहा था कि आपकी चटाई पे से कोई होके जा रहा है, आपका कैसा कनेक्शन था। तो कोई डिस्टर्ब करे तो आप डिस्टर्ब हो जाएं तो इसका मतलब है कि आपकी ध्यान साधना तपस्या में कुछ कमी है। इसलिए हम लोगों को ध्यान साधना तपस्या से भटकाया जाएगा, जा रहा है, क्योंकि हम लोग सफलता के परचम गाड़ते चले जा रहे हैं हर एग्जाम में, और हमारे विद्यार्थी लगातार सिलेक्ट होते चले जा रहे हैं और हमारे हमें भटकाया जाएगा। ऐसे विरोधी टीम भी कर सकती है, ऐसा विरोधी टीम भी कर सकती है, दूसरे टीचर्स के बंदे भी कर सकते हैं, दूसरे चैनल्स के भी बंदे कर सकते हैं। आपको नहीं भटकना है, ना आपको भटकना है ना हमें भटकना है। बाद में रियलाइज हो किसी की चाल भी हो सकती है, किसी की साजिश भी हो सकती है, इसलिए हमें भटकना नहीं है, ठीक है। तो दोस्तों यहां पे <clears throat> ये याद रखना है, फेडरल बैंक ने ही यूएई के मशरिक नियो के साथ टाई अप किया। फेडरल बैंक हमारे यहाँ की बैंक है दोस्तों। इसने online tax taxi platform Clear के साथ दोस्तों अभी टाई अप की भी किया है, cost free income tax return की ई फाइलिंग करने के लिए एनआरआई कस्टमर के लिए। एनआरआई कस्टमर्स के लिए दोस्तों ये बहुत कुछ कर रहा है, क्योंकि नाम से तो ये लगता है अमेरिका का सेंट्रल बैंक है, और अमेरिका का जो सेंट्रल बैंक है फेडरल रिजर्व बैंक उसका नाम है, Federal Reserve Bank of New York. ये तो हमारा इंडियन बैंक है, केरल का, कोची का। फेडरल रिजर्व बैंक हमारे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की तरह अमेरिका में, उसके बोर्ड में एक इंडियन जुड़े हैं अरविंद कृष्णा, जो कि आईबीएम के हेड हैं, वो आईबीएम के हेड हैं, समझ गए। तो दोस्तों Mashreq Neo has tied up with Federal Bank to enable its UAE based Indian customer to open non resident account with the Federal Bank in India instantly through the Neo app. तो नियो ऐप के थ्रू दोस्तों ये काम होगा, ये बात भी याद रखिएगा। दोस्तों नदाबेट सीमा दर्शन परियोजना का उद्घाटन किस भारतीय राज्य में किया गया? नदाबेट सीमा दर्शन प्रोजेक्ट जो है was inaugurated in which Indian state? तो दोस्तों ये गुजरात में शुरू किया गया। जैसे कि आप अमृतसर जाते हो तो बाघा बॉर्डर पे इंडिया और पाकिस्तान के बीच में सेरेमनी होती है रिट्रीट वाली, वो आप लोग देखते हो, ठीक है। हाँ, ये बिल्कुल बहुत अच्छा जवाब दिया रणदीप जी ने कि यूएई में यूपीआई और रुपए दोनों स्टार्ट हुआ है। बिल्कुल यूएई में हुआ है, सिंगापुर में हुआ है, नेपाल में हुआ है, भूटान में भी हुआ है, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो दोस्तों सीमा दर्शन प्रोजेक्ट जो है ये अमित शाह जी ने गुजरात के नवापेट में भारत पाक सीमा देखने के बिंदु का उद्घाटन किया। कच्छ क्षेत्र में है दोस्तों गल्फ ऑफ कच्छ, जो भारत का सबसे बड़ा जिला है। इस स्थान को गुजरात का बाघा बॉर्डर भी कहा जाता है। नागरिकों को जीरो पॉइंट पर पाकिस्तान के साथ लगी अंतर्राष्ट्रीय सीमा को देखने की सीमा सुविधा मिलती है, जिस पर सीमा सुरक्षा बल चौबीसों घंटे पहरा देता रहता है।
तो दोस्तों कच्छ ही है, उसके बाद आपका सबसे पश्चिमी जिला जो है वो कच्छ ही है। सबसे वेस्टर्न आपका जो पार्ट है वो कच्छ है, उसके बाद समुद्र शुरू हो जाता है, इसलिए मरीन नेशनल पार्क उसे गल्फ ऑफ कच्छ भी कहते हैं। वहीं पर एनटीपीसी सबसे बड़ा सोलर प्लांट भी लगाया है, वहीं पर बालिका पंचायत चुनाव भी कुनरिया में हुआ है, और कच्छ में ही दोस्तों धोलावीरा है जो इंडस वैली सिविलाइजेशन का एक शहर है, जिसे कि चालीसवां वर्ल्ड हेरिटेज साइट मिला है। ठीक है, सबसे बड़ा जिला कच्छ है, सबसे छोटा जिला पुडुचेरी का माहे है, पुडुचेरी का माहे है। गांधीनगर कैपिटल है जहां पे आयुष इनोवेशन इन्वेस्टमेंट और इनोवेशन समिट हुआ है। पहला nano urea liquid plant IFFCO का दोस्तों यहीं पर लगा है। रेलवे ट्रैक पर फाइव स्टार होटल बना है। गिफ्ट सिटी दोस्तों गांधीनगर में है। International financial service centre authority यहाँ पे है जिस जो रेगुलेट करता है, जिसके प्रथम अध्यक्ष इंजीनियर श्रीनिवास हैं दोस्तों। जहाँ पे आईसीआईसीआई बैंक ऑफशोर बैंकिंग शुरू कर रहा है। एसबीआई और आईसीआईसीआई ने इंडिया इंटरनेशनल क्लियरिंग कॉर्पोरेशन में हिस्सेदारी ली है। एसबीआई ने सिंडिकेट लोन लिया है। एसबीआई ने फार्मोसा बॉन्ड इशू किया यहाँ पे। एसबीआई ने यहाँ पे ग्रीन बॉन्ड भी इशू किया है। और बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज ने यहाँ इंटरनेशनल एक्सचेंज ओपन किया है, India international exchange. Bhupendra Patel यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। हार्दिक पटेल भी यहाँ पे भाजपा ज्वाइन कर लिए हैं। आचार्य देवव्रत यहाँ के गवर्नर है, यानी पटेल वोट पूरा का पूरा इनके पास आ जाएगा। केशुभाई पटेल की डेथ हो ही चुकी है, जो इनके विरोधी थे, जिनको हटा के भूकंप के बाद मोदी जी मुख्यमंत्री सीधे बना दिए गए थे अटल जी और आडवाणी जी के द्वारा। केशुभाई पटेल की डेथ हो चुकी है, हार्दिक पटेल इधर आ गए, भूपेंद्र पटेल मुख्यमंत्री हैं, सरदार पटेल की मूर्ति लग गई है हर जगह। तो भाई पटेल वोट, पाटीदार वोट आ जाएगा, पाटीदार बिजनेस समिट भी हो गया यहाँ पे, पूरा इलेक्शन की तैयारी चल रही है। बालिका panchayat Dholavira NTPC biggest district gulf of Kutch marine national park Kutch में है। केवड़िया इलेक्ट्रिक व्हीकल सिटी बना, एकता नगर स्टेशन है, स्वास्थ्य चिंतन शिविर यहाँ शुरू हुआ है। मिशन कर्मयोगी भी दोस्तों यहाँ पे शुरू हुआ था पिछले साल, जो आईएएस ऑफिसरों का चिंतन शिविर होता है। एक सौ बयासी मीटर की स्टेच्यू ऑफ यूनिटी है, लार्सन एंड ट्यूब्रो की, ब्रॉन्ज की, रामजी सुतार इसके मूर्तिकार है। साधु बेट रिवर आइलैंड पर है, नर्मदा नदी पर, नर्मदा डिस्ट्रिक्ट में, इसी केवड़िया में है दोस्तों। अगर बात की जाए दोस्तों तो एक सौ बयासी मीटर वाली 216 फीट की मूर्ति है स्टेच्यू ऑफ यूनिटी से स्टेच्यू ऑफ इक्वलिटी, वो हैदराबाद में है, स्वामी रामानुजाचार्य। आपको बताना है कि स्वामी रामानुजाचार्य किस धर्म के संस्थापक थे, किस धर्म के संस्थापक थे दोस्तों, ये आपको बताना है, ठीक है। वर्ल्ड बैंक के साथ श्रेष्ठा जी करके एक जो है कि शुरू हुआ है, बिल्कुल सही बात है, साढ़े तीन सौ मिलियन का लोन है श्रेष्ठा जी, किसके लिए है ये आपको बताना है।
दोस्तों इसके बाद यहाँ पे अहमदाबाद में जेन गार्डन काइजन एकेडमी शुरू किया जाए। अहमदाबाद में ओलंपिक लेवल के कॉम्प्लेक्स बनाए जा रहे हैं, स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स बनाए जा रहे हैं। दोस्तों पुणे में तक्षशिला स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स की भी शुरुआत की गई है। टॉप्स योजना दोस्तों, टॉप्स योजना, टारगेट ओलंपिक पोडियम स्कीम, इसमें हर जो भी खिलाड़ी सेलेक्ट हुए हैं, करीब 300 खिलाड़ी सेलेक्ट हुए हैं, इनको पचास हजार रुपए महीने का स्टाइपेंड दिया जाएगा ताकि ये ट्रेनिंग अच्छे से कर सके, ट्रेनर्स को पैसे अच्छे से दे सकें और दोस्तों ओलंपिक में मेडल ला सके 2024 पेरिस ओलंपिक में। टॉप्स का फुल फॉर्म एग्जाम में पूछा था दोस्तों। खेल मध्यस्थता केंद्र भी अहमदाबाद में शुरू किया गया है दोस्तों। अहमदाबाद में सरदार धाम भवन शुरू किया गया है। नरेंद्र मोदी स्टेडियम में टाटा आईपीएल 15 जो है दोस्तों जीता है हार्दिक पांड्या के गुजरात टाइटन ने, है ना। एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स में टॉप किया है, गुड गवर्नेंस इंडेक्स में, सोलर रूफटॉप में। पता ऑरेंज कैप और पर्पल कैप किसको मिला है, फटाफट बताओ। मोदी ने 108 फीट की ऊंची भगवान हनुमान जी की मूर्ति जो है मोरबी गुजरात में जो है लगाया है, बापू केशवानंद जी के आश्रम में। दोस्तों भूपेन पटेल तो हो गया। लोथल बंदरगाह है दोस्तों इंडस वैली सिविलाइजेशन का गुजरात में ही, जहां पे पुर्तगाल की मदद से नेशनल मैरीटाइम हेरिटेज म्यूजियम बन रहा है, राष्ट्रीय समुद्री विरासत संग्रहालय। दोस्तों यहाँ की कुछ प्रमुख योजनाएं हैं, वतन प्रेम योजना, बगायत विकास योजना, वाली ढीकरी योजना, मुख्यमंत्री किसान सहाय योजना। आईएनएस वलसुड़ा दोस्तों जामनगर में, जिसको प्रेसिडेंट कलर अवार्ड मिला। World Health Organization Global Centre for Traditional Medicine भी जामनगर में शुरू किया। टेड्रोस अधनॉम खुद आए थे डब्ल्यू एच ओ के हेड, जो इथियोपिया के हैं। अदीस अबाबा वहां की कैपिटल है, बिर वहां की करेंसी है। डब्ल्यू एच ओ सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस जेनेवा हेडक्वार्टर। सात अप्रैल को वर्ल्ड हेल्थ डे मनाते हैं। आवर प्लेनेट आवर हेल्थ उसकी टैगलाइन थी। जामनगर में ही रिलायंस की रिफाइनरी है दोस्तों, और रिलायंस ने ही दुनिया के सबसे बड़ा बड़ा चिड़ियाघर बनाने का फैसला किया। नीति आयोग के स्टेट एनर्जी और क्लाइमेट इंडेक्स में भी दोस्तों गुजरात ने टॉप किया है। सुजलाम सुफलाम जल संचय योजना, मुख्यमंत्री महिला उत्कर्ष योजना, अभी उत्कर्ष महोत्सव भी यहाँ मनाया गया दोस्तों, क्योंकि चार योजनाओं की सफलता पे। सूरत की बात करें दोस्तों तो सूरत में जो है स्टील वेस्ट से एक रोड बनाई गई है। सूरत में स्मार्ट सिटी का जो है कि एक प्रोग्राम हुआ जिसमें कि इंदौर और सूरत को स्मार्ट सिटी अवार्ड मिला और यूपी को बेस्ट अवार्ड मिला दोस्तों स्मार्ट सिटी में स्टेट में।
और शायद चंडीगढ़ को यूनियन टेरिटरी में। अमेजॉन डिजिटल सेंटर सूरत में ही शुरू हुआ। सूरत में बुलेट ट्रेन का पहला दोस्तों स्टेशन भी बनेगा। अभी दियोधार बनासकांठा में आलू प्रोसेसिंग प्लांट लगाया गया है और नया डेयरी कॉम्प्लेक्स भी लगाया गया है। डेयरी प्रोसेसिंग में हम नंबर वन पे हैं क्योंकि अमूल जैसी कंपनियां हमारे पास हैं। अमूल यहीं पे है दोस्तों, आनंद मिल्क यूनियन लिमिटेड। गुजरात के साणंद में दोस्तों फोर्ड कंपनी बिक गई, जो चली गई वापस, उसकी फैक्ट्री को टाटा खरीद रही है। उसकी फैक्ट्री को दोस्तों, साणंद वाली फैक्ट्री को टाटा खरीद रही है दोस्तों। तो ये थे आज के प्रमुख समाचार, ये थे दोस्तों आज के प्रमुख समाचार। ऑरेंज कैप जॉस बटलर को मिला है, पर्पल कैप यजुवेंद्र चहल को मिला है। सर जम्मू कश्मीर में एक बैंकर को गोली मार दी सर, मेरे शहर का था वो लड़का गुरुजी। ये तो क्या बताया जाए कि अब क्या कहा जाए, इंसानों की बात हो तो कोई बात हो, हैवानों की बात है, हम और आप किसी को मार नहीं सकते। क्या अब देखो हमारे तो क्या कहा जाए, शिवलिंग दिख गया, लेकिन हम लोगों में से किसी ने किसी को मारने की नहीं सोची। हम लोग सामने से देखते हैं कि भाई सब तोड़ ताड़ के बनाया गया, लेकिन हम लोग कोर्ट का इंतजार करते हैं। लेकिन जहां पे भी ये कश्मीर हो गया और चाहे चाहे जो भी जगह यहाँ पे मार दिया जाता है। आप रामनवमी के जुलूस पे देखिए, पटिया फेंका जा रहा था, छत पे से पटिया फेंका जा रहा था। क्या ऐसे एक छोटा पत्थर फेंक करके किसी को भगाने की मंशा नहीं थी, मार डालने की मंशा थी। तो इस तरीके के काम जो है अब हम और आप नहीं कर सकते, हमारा जमीर गवारा नहीं करेगा, हमारी इंसानियत नहीं गवारा। उन लोग टारगेट किलिंग करते हैं, टारगेट किलिंग कर रहे हैं, मार रहे हैं, जान से मार दे रहे हैं किसी को। इंसान ने तो सबको बनाया है, उसी अल्लाह ने सबको बनाया है, उसी भगवान ने सबको बनाया है, तो तुम्हारे और उसके में कोई अंतर थोड़ी किया है। ऐसे लोग सोचते हैं कि हम ऊपर जाएंगे तो हमको जन्नत मिलेगा, बहत्तर हूर मिलेंगे। अरे तुमको तेल की कढ़ाई में छाना जाएगा, तुमको कोई जन्नत फन्नत नहीं मिलेगा, तुमको उसी गर्म तेल की कढ़ाई में छाना जाएगा। क्या किया जाए, कुछ इस पे कुछ बोला भी नहीं जाता। सरकार भी क्या करेगी बताओ, सरकार कोई कुछ नहीं कर सकता। कोई अगर किसी को मारने की ठान लिया है तो तुम किसको किसको जेट कैटेगरी की सुविधा दोगे? वो जो बेचारा पंजाबी सिंगर था उसको भी सुरक्षा दी गई थी, कमांडो वमांडो भी था उसके साथ, बुलेट प्रूफ गाड़ी भी था, लेकिन जिस दिन नहीं निकला बुलेट प्रूफ गाड़ी से, जिस दिन कमांडो को नहीं लिया, मार दिया गया। तो जब आप मारने पे ही आ जाएंगे तो मार ही देंगे, कौन बचाएगा।
तो क्या किया जाए, अब क्या कर सकते हैं, इस पे हम लोग को कोई कमेंट नहीं करना है क्योंकि हम लोग उस फील्ड के नहीं हैं और इस प्लेटफॉर्म पे तो और नहीं मैं करना चाहूँगा। लेकिन इंसान बनिए, बस इतना कहूँगा, इंसान बनिए, इंसानियत रखिए। ठीक है, मतभेद अपनी जगह है, एक दूसरे की बातों का बात करिए, बोलने की आज़ादी है, बोलिए, लेकिन जो है सबका सम्मान करिए। इस इस तरीके से मार डालना किसी को, ये कोई अच्छी बात नहीं। भाई अगर किसी को इधर कोई मार देगा तो भाई वो मॉब लिंचिंग हो जाएगा, वो असहिष्णुता हो जाएगा, वो इंटॉलरेंस हो जाएगा। और उधर से कोई मार दे तो कोई बात ही नहीं होती, कोई चर्चा नहीं होती, क्योंकि प्रकृति का नियम है कि शेर हिरन को मारता है, हिरन शेर को मार दे तो फिर जो है कि बवाल हो जाता है कि अच्छा तुम भी मार रहे हो। तो खैर ये सब मत करो, प्यार मोहब्बत से रहिए और अच्छे से रहिए, प्यार से रहिए और छोड़िए इन सब बातों से। आपसे क्या मतलब, आप अपना सिलेक्शन लीजिए। सिस्टम को बदलना है तो सिस्टम में घुसना होगा। बड़े-बड़े अधिकारी बनिए, बड़े-बड़े जो है जगह पार्टिसिपेट कीजिए, अधिकारी के बाद फिर पॉलिटिक्स में आइए और पॉलिटिक्स को भी अच्छा कीजिए। जो करना चाहते हैं ज़िंदगी में खुद उस का हिस्सा बन के करिए, ठीक है। चलिए तो आज जो है इतना ही रखते हैं। खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, व्यस्त रहिए अपनी पढ़ाई में। आपका दिन मंगलमय हो। Bye bye, take care, God bless you all.